हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे class8 का lesson10 The Balloon Man, मतलब कि एक गुब्बारे वाला। Why do you like balloons? तुम्हें गुब्बारे क्यों पसंद हैं? What occasions do you use on use them on? कौन से अवसर पर तुम इनका प्रयोग करते हो? तो ये एक छोटी सी पोयम है जो कि हम पढ़ेंगे। He always comes on market days. वह हमेशा बाजार लगने वाले दिनों में आता है। And hold balloons a lovely bunch, और गुब्बारों का सुंदर गुच्छा पकड़े रहता है। And in the market square he stay, बाजार के चौराहे पर वह खड़ा रहता है। And never seems to think of lunch, और दोपहर के भोजन के लिए भी सोचता हुआ प्रतीत वह नहीं होता। They are red and purple, blue and green. वे गुब्बारे लाल, बैंगनी और नीले हरे रंग के हैं। And when it is a sunny day, और ऐसे दिन जब धूप बहुत ज़्यादा खिली हो, though carts and peoples get between you see them shining far away, जबकि गाड़ियाँ और लोग बीच में हो तब भी तुम उन्हें दूर से चमकता हुआ देख सकते हो। And some are big and some are smalls, कुछ गुब्बारे बहुत बड़े हैं और कुछ गुब्बारे छोटे हैं। All tied together with a string, सब एक धागे से बंधे हैं। And if there is a wind at all, जब हवा चलती है, they tug and tug like anything, तो वे किसी भी दिशा में खिंच जाते हैं। Someday perhaps he'll let them go, किसी दिन शायद वह उन्हें उड़ जाने देगा। And we shall see them sailing high, और हम उन्हें ऊपर तैरते हुए देखेंगे। And stand and watch them from below, और हम खड़े होकर नीचे से उन्हें देखेंगे। They would look pretty in the sky, वे आकाश में बहुत ज़्यादा सुंदर दिखेंगे। ये जो पोयम है ये रोज़ फ्लाईमैन के द्वारा लिखी गई है और ये पोयम यहाँ पर फिनिश होती है। इसके बाद हम इसकी एक्सरसाइज देखेंगे। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मेरे चैनल पर आपको इंग्लिश की बुक के सारे चैप्टर्स के एक्सप्लेनेशन और एक्सरसाइज मिलने वाले हैं। Thank you so much.